बांग्लादेश की राजधानी ढाका में गुरुवार यानी 29 फरवरी रात आग का तांडव देखने को मिला। राजधानी में एक छह मंजिला शॉपिंग मॉल में आग लगने से कम से कम 43 लोगों की मौत हुई है, जबकि दर्जनों लोग घायल हुए हैं। स्वास्थ्य मंत्री समता लाल सेन ने कहा है कि ढाका के डाउनटाउन इलाके में गुरुवार रात आग लगी है। दमकल कर्मियों ने जिंदा बचे लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला है। इस घटना में 40 से ज्यादा लोगों की मौत हुई है, जबकि 22 लोगों का इलाज चल रहा है। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि मॉल के भीतर से दमकल कर्मियों ने जले हुए शवों को बाहर निकाला है। मंत्री समता लाल सेन ने कहा कि महिलाओं और बच्चों समेत 33 लोगों को ढाका मेडिकल कॉलेज अस्पताल में मृत घोषित कर दिया गया, जबकि 10 लोगों को Sheikh Hasina National Institute of Burn and Plastic Surgery में लेकर जाया गया है। वहीं डॉक्टरों ने इन्हें भी मृत घोषित कर दिया। आग लगने की ये घटना बेली रोड इलाके के शॉपिंग मॉल में सामने आई है, जहां कई सारे रेस्टोरेंट हैं। दमकल कर्मियों ने कहा है कि शॉपिंग मॉल की पहली मंजिल पर मौजूद एक फेमस रेस्टोरेंट से आग लगने की शुरुआत हुई। इसके बाद देखते ही देखते आग ने पूरी इमारत को अपनी चपेट में ले लिया। आग इस वजह से भी तेज से फैली है क्योंकि कई रेस्टोरेंट में गैस सिलेंडर मौजूद थे। आग लगने की वजह से कई सारे लोग इमारत के भीतर ही फंस गए। अभी तक आग लगने की असल वजह का पता नहीं चल पाया है। वहीं दमकल विभाग ने एक टीम का गठन किया है जो शॉपिंग मॉल में आग लगने के कारणों का पता लगाने वाली है। वहीं सूत्रों के मुताबिक fire service and civil defence director general brigadier MD Mainuddin ने बताया है कि आग को काबू करने के लिए दर्जनों दमकल की टीमों को तैनात किया गया। कई घंटों की मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया है। वहीं दमकल कर्मियों ने बताया है कि शॉपिंग मॉल के भीतर से कम से कम 75 लोगों को बचाया गया है, जिसमें से 42 बेसुध हालत में बाहर निकाले गए हैं। इनमें से ज्यादातर धुएं की वजह से बेहोश हो गए थे। वहीं ढाका ट्रिब्यून के मुताबिक दमकल कर्मियों ने बताया है कि आग कच्ची भाई नाम के एक रेस्टोरेंट में रात नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर लगी और इसे साढ़े बारह बजे रात को जाकर बुझाया गया। इसी दौरान दर्जनों लोगों की मौत हो गई है। कुछ लोगों ने आग की चपेट में आने या घुटने घुटने होने की वजह से इमारत से कूदना सही समझा, लेकिन नीचे गिरकर उनकी भी मौत हो गई।